Hello friends, तैसे हैं आप सब लोग ? उम्मित करता हैं आप सब लोग अच्छे हैंगे और मैं भी अच्छी हूँ आज मैं करने जा रहे हूँ मेरे किचन की डिप क्लीमिंग तो चलिए आप सब को भी दिखाती हूँ मैं आपने किचन की कैसे डिप क्लीमिंग करते हूँ यह है छोटा सा मेरा किचन यहाँ पर मैं रखती हूँ फ्रीज और इधर कुछ बर्तन बगरा रखे हुए हैं और इधर के साइड गयाचुला रखा हुआ है और नीचे हैं स्लेंडर और इधर मैं चावा लाटे के डिपे रखती हूँ तो अभी मैंने बाहर रख दिया हैं करता है तो बीच बीच में मुझे साप करना परता है कि मैं मुझे साप पर से शेट में तो को मैं यह साप नहीं कर थे लेंगे तो अभी मैं सामान हटा दूング ऑ जिना कि यहां पर मैंने उपर के स्टिप का लगब शामान हटा दिया है अब मैं नीचे के स्लिप से सामन को हटाऊंगे यहां पर मैं नीचे के स्लिप से सामन हटा रही हूँ उसके बाद जाएंगे इन बर्तनों को धोने के लिए जो डिपे बगरा जो गिलास बगरा हैं उनको मैं धो दूँगे दोने के बाद मैं धूप में सुखाने के लिए रख दूँगी यहाँ पर मेरे रब गगरा सुख जाएंगे बहार में rख दिया है और उसके बाद मैं जाओंगी स्लेप को दोने के लिए यहाँ पर मैं पहले सुख कपडे से झाल लूँगी झालने के बाद अगार्ष और शर्प की मदद से मैं यहाप साप कर लूंगी उसके बाद गीले कपड़े से मैं इनको साप कर दूंगी देखे कितना गंदा हो रहा है मेरा स्लिप तो मैं दो तिन बार इस तरह से मैं साप कर दूंगी यह पर में प्लेक ग्लास से बगएरा रख दूंगे और जो मेरे कब ही उवन तो भी रख दूंगे तो जो टोली का समयन है तो निकालना नहीं अच्छा होगा इसके मेरे कब भी रखना शुरू कर दिया है एक पानी की बोतल है उसके उपर मैंने रखा था ये मेरे ट्रे बगएरा है सामने रखा रहता है तो चीजे निकालने में आसानी होती है नीचे मेंने पानी की वाल्टे रख दी हैं जग रख दिया है और जो मुझे चैया होगा मैं जगदी से निकाल लूँगी यहां पर मैं कटोरी बगएरा रख दूंगी और यहां पर में जो थाली है प्लेट है उनको रखोंगे निकाल सबस्ट खाल – जुल खाल जगदी के सबस्त कि मैं जो बगदी यहां पर मैंने पीछे जग रख दिया गरम पानी का और यहां पर मैं कुछ डिपे रख रही हूँ और इसके बाद मैं जाओंगी ग्याचुला साफ करने के लिए मैंने ग्याचुला साफ कर लिया है सर्व के मतदद से आप मैं सुखे कपरे से साफ कर रही हूँ ग्याचुला मेरा कितना चमक रहा है अब मैं नीचे के साफ थोड़ा साफ कर दूंगी अब मैं जाओंगी नीचे की सपाई करने के लिए जाड़ो मैंने लगा दिया है आप में पहुचा लगाउंगी पोछा लगाने के बाद उसके बाद में पंखा चला दूंगी पंखा चलाने से ज़ल्दी सूख जाएगा और जो सामा रखा रहता है उसको में रखोंगी इधर मेरा पोच्छा लग गया है लगड़ और पोच्छा लगाना हो जाएगा तब मैं सामानों को रखोंगी इधर मैं सिलेंडर रख दूंगी कोने में और इस्टिल के तीन दिपे दिख रहे होंगे एक में मैंने चावल रखा हुआ है एक में आटा है और एक में हैं कुछ इधर में फ्रीज को थोड़ा बहुच साप करूंगी क्योंकि पहले से मेरा जो फ्रीज हो साप्तिया हुआ है और उधर प्लास्टिक के डिपे दिख रहे होंगे बड़े वाले डिपे उसमें एक में चावल रखा हुआ है और एक में रखा है साबुन बगरा है जो सैंपू बगरा चाहिए होता है मैं उसको एक टिपे में रखती हूँ और कोने में दिखा होगा एक बाल्टी उसमें पीने वाला पानी है तो अभी देखिए मेरा किचन कैसा दिखा है यहां पर दरवाजे की पीछे मैंने कोकर के धक्कन गगर रखे हैं डिप पानी की बोतल है तो इस तरह से मैंने कुछ रखा है और जगा कम होने के कारण मैं आपको सही से नहीं दिखा पा रही हूँ तो उमीद है आपको आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कीजिए धन्यवाद कीजिएर आपको नहीं एटीरा तो उल्राइक कीजिए की आपको कीजिए Taking झाल, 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 झाल